Hello dear students, as usual I am Navanil Gaud from Tagore School Parbatsar and in this video we are studying our fifth class EVS book. इस वीडियो में हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं हमारी फिफ्थ क्लास की EVS book and as you know dear students we are studying the lesson number four. हम लोग स्टडी कर रहे हैं lesson four. We have completed three lessons already in our videos. अपने वीडियोस के थ्रू हम लोग थ्री लेसन्स कंप्लीट कर चुके हैं, उनका, उनके क्वेश्चन आंसर्स भी कंप्लीट कर चुके हैं। And we are studying the lesson four और हम लोग लेसन फोर अभी स्टडी कर रहे हैं। And it is the second video of this lesson और ये अभी आज का वीडियो जो है वो सेकंड वीडियो है इस लेसन का। Dear students, we have to start today's video from here. आज का ये वीडियो यहां से स्टार्ट करना है हमें। You, I have told you the questions, uh, these three questions in my previous video. ये तीन क्वेश्चन मैंने पिछले वीडियो में आपको बता दिए थे। I hope you have completed these three questions in your notebooks. आशा करता हूं कि ये थ्री क्वेश्चंस आप लोगों ने अपनी नोटबुक में कर लिए होंगे। We are starting from the next line. हम लोग स्टडी कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं अपनी नेक्स्ट लाइन से। आफ्टर सम डेज, कुछ दिनों के बाद। आफ्टर मीन्स होता है बाद में, सम डेज यानी कुछ दिनों के, कुछ दिनों के बाद, व्हेन यानी जब, Sunita was going to school. Sunita was यानी थी, गोइंग यानी जा रही थी, टू स्कूल यानी स्कूल। जब सुनीता स्कूल जा रही थी, शी सा उसने देखा, हीप यानी ढेर, हीप ऑफ गार्बेज, गार्बेज यानी होता है कचरा, हीप यानी होता है ढेर। उसने देखा कचरे का ढेर, हीप ऑफ गार्बेज यानी कचरे का ढेर, इन द लोकेलिटी आस पड़ोस में। जब एक दिन जो सुनीता है वो स्कूल जा रही थी तो उसने अपनी लोकेलिटी में यानी अपने आसपास कचरे का ढेर देखा। She did not like this. Like यानी पसंद करना होता है, did not यानी पसंद नहीं किया, इट यानी इसे, उसने इसे पसंद नहीं किया। ये जो कचरे का ढेर उसने देखा अपने आस पड़ोस में, लोकेलिटी में, तो उसको ये अच्छा नहीं लगा। इन द स्कूल, स्कूल में, she discussed उसने चर्चा की, डिस्कस किया, इट यानी इसका, उसने ये कचरे के ढेर के बारे में चर्चा की, डिस्कशन किया विद हर फ्रेंड्स, उसके फ्रेंड्स के साथ में उसने डिस्कशन किया। सुनीता सेड, सुनीता ने कहा, दैट की वी केप्ट our school, हम रखते हैं हमारा स्कूल, होम्स यानी घरों को, एटसेट्रा आदि चीजों को, क्लीन यानी साफ, कि हम अपने घरों को, अपनी स्कूल को या और किसी जगह को साफ रखते हैं। बट लेकिन द स्ट्रीट्स यानी गलियाँ, वर केप्ट रखी जाती हैं, डर्टी यानी गंदी, लेकिन जो गलियाँ हैं वो गंदी रखी जाती है। What was the use, what यानी क्या, वॉज यानी था, क्या था, द यूज यानी उपयोग, ऑफ सच क्लीनलीनेस, इस तरह की सफाई का। तो इस तरह की सफाई का क्या यूज था? वो अपने दोस्तों को कहती है कि हम अपना घर तो साफ कर लेते हैं, हम अपनी स्कूल को भी साफ कर लेते हैं, लेकिन हम अपनी गलियों को साफ नहीं करते। हम अपनी गलियों में कचरे का ढेर लगा के रखते हैं। तो इस तरह की जो क्लीनलीनेस है, इस तरह की जो सफाई है, उसका क्या यूज है? प्रतीक, उसका एक दोस्त यानी फ्रेंड प्रतीक जो था, प्रतीक एट वंस यानी एक बार, इंटरप्टेड यानी उसको रोकता है। प्रतीक ने उसको एक बार रोका, इंटरप्ट किया, और उसने क्या कहा प्रतीक ने? That is not our work, वह अपना वर्क नहीं है, यानी वो गलियों की सफाई जो है वो हमारा काम थोड़ी है। प्रतीक ने ऐसा कहा, that is not our work, that यानी this, sorry, this is not our work, यह हमारा काम नहीं है। दिस यानी यह, इज यानी है, नॉट यानी नहीं, our work यानी हमारा कार्य, यह हमारा कार्य नहीं है। What can we do, हम क्या कर सकते हैं, अबाउट it, इसके बारे में, यानी इसके बारे में हम क्या कर सकते हैं, ये हमारा काम नहीं है गलियों की सफाई करना। तो यहाँ पर ये एक आपने कुछ सीन पढ़ा, क्या उनके माइंड में चला बच्चों के। तो अब इसके आधार पर कुछ क्वेश्चंस आ गए हैं। जैसा कि आपको पता है अपनी ईवीएस की बुक में बहुत सारे क्वेश्चंस आते रहते हैं बीच-बीच में, तो वो इसलिए मैं आपको बार-बार कहता हूं कि ईवीएस में स्पेशली आप ना कभी भी अपना वर्क ड्यू मत रखो। अगर आपने वर्क ड्यू रख दिया तो आगे फिर और क्वेश्चन आ जाएँगे। डेली वीडियो आता है ईवीएस का और डेली क्वेश्चन आंसर आते हैं, इसलिए जिस दिन का वीडियो हो उसी दिन उसको कंप्लीट करें और हर सब्जेक्ट में ऐसा ही करना चाहिए और उसको लर्न करने की भी कोशिश करें। अदरवाइज आगे बहुत सारा मटेरियल इकट्ठा हो जाएगा, आप लोग उसको लर्न नहीं कर पाएँगे। और टेस्ट भी आने वाला है सैटरडे को, ध्यान रखें इसका, उसकी तैयारी करते रहें।
So we have to do the question answers, discuss and tell, चर्चा करें और बताएं। देखिए, जहां तक भी आपने पिछले क्वेश्चन आंसर्स किए हैं उसके बाद वन लाइन ब्लैंक छोड़ दें, उसके बाद ये टॉपिक लगाएं, डिस्कस एंड टेल, चर्चा करें और बताएं। क्वेश्चन नंबर वन, इसके अंदर क्वेश्चन नंबर वन लगाएं। Are we also responsible? Are जब कोई भी हेल्पिंग वर्ब स्टार्टिंग में आ जाती है, आर भी एक हेल्पिंग वर्ब है, इज आर एम ये हेल्पिंग वर्ब होते हैं, वॉज वर्ब भी हेल्पिंग वर्ब होती है, डू डज भी हेल्पिंग वर्ब होती है, विल शैल भी हेल्पिंग वर्ब होती है। तो जब कोई हेल्पिंग वर्ब किसी भी सेंटेंस की स्टार्टिंग में आ जाती है तो वो सेंटेंस इंट्रोगेटिव बन जाता है, प्रश्नवाचक बन जाता है, और उसमें क्या ऐड हो जाता है, उसमें आगे क्या जुड़ जाता है। तो यहां पर आर हेल्पिंग वर्ब है और स्टार्टिंग में आ गया है, इसलिए क्या, क्या वी यानी हम, आल्सो यानी भी, रेस्पॉन्सिबल यानी जिम्मेदार, क्या हम भी जिम्मेदार हैं, इसका मतलब ये हो गया क्या हम भी रेस्पॉन्सिबल हैं, रेस्पॉन्सिबल यानी जिम्मेदार, क्या हम भी जिम्मेदार हैं फॉर क्लीनलीनेस, सफाई के लिए, ऑफ स्ट्रीट्स यानी गलियों की, और नॉट या नहीं है। क्या गलियों की सफाई के लिए, क्या स्ट्रीट्स की क्लीनलीनेस के लिए हम भी रेस्पॉन्सिबल हैं, हम भी जिम्मेदार हैं, और नॉट या नहीं है। You have to write the answer, आपको इस क्वेश्चन का आंसर लिखना है like this. You can write the answer like this, इस तरह से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। यस, हाँ, कोमा लगाया है, कोमा लगाना है आपको भी। यस यानी हाँ, मेंटेनिंग क्लीनलीनेस यानी सफाई बनाए रखना, मेंटेनिंग यानी बनाए रखना, क्लीनलीनेस यानी सफाई। यस हाँ, मेंटेनिंग क्लीनलीनेस सफाई को बनाए रखना, एट रोड्स रोड पर, स्ट्रीट्स यानी गलियों में, कॉलोनीज यानी कॉलोनीज में, एटसेट्रा यानी आदि जगहों पर, इज आल्सो our responsibility, ये भी हमारी जिम्मेदारी है। प्रश्न में क्या पूछा गया था कि क्या हम भी रेस्पॉन्सिबल हैं इस गलियों की सफाई के लिए, क्या हमारी भी जिम्मेदारी है? तो हमने लिखा है यस हाँ, maintaining cleanliness at roads, streets, colonies etcetera is also our responsibility, ये भी हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ये भी हमारी जिम्मेदारी है। Now it is the question number 2, इसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 आपको लिखना है। व्हाट इज द रीजंस, क्या कारण है, क्या रीजंस हैं, फॉर गार्बेज कचरे के लिए, एंड डर्ट और गंदगी के लिए, लेइंग ऑन द स्ट्रीट्स जो गलियों में पड़ी रहती है।
जो गलियों में गंदगी, गार्बेज यानी कचरा और डर्ट यानी गंदगी पड़ी रहती है, उसके लिए उसका क्या रीजन है, उसका कारण क्या है? गलियों में गंदगी और कचरा क्यों पड़ा रहता है, उसका कारण क्या है, उसका रीजन लिखना है अपने को, तो ये आप लिख सकते हैं। पीपल आर नॉट अवेयर, लोग अवेयर नहीं हैं। अवेयर यानी जागरूक, लोग जागरूक नहीं हैं। पीपल आर नॉट अवेयर, लोग अवेयर नहीं हैं। टुवार्ड्स क्लीनलीनेस, टुवार्ड्स यानी की ओर, क्लीनलीनेस की ओर यानी सफाई की ओर। पीपल आर नॉट अवेयर, लोग अवेयर नहीं हैं, लोग जागरूक नहीं हैं। टुवार्ड्स क्लीनलीनेस यानी सफाई की ओर। एट रोड, रोड पर, स्ट्रीट्स यानी गलियों में। देयरफॉर इसीलिए, दे लिटर, लिटर यानी गंदगी फैलाना या कचरा फैलाना, इसीलिए दे लिटर यानी वे कचरा फैलाते हैं, हियर एंड देयर, और यहाँ और वहाँ। तो ये आंसर हो गया। प्रश्न में पूछा गया था कि गलियों में जो कचरा फैला हुआ रहता है या रोड पर जो कचरा फैला हुआ रहता है उसका रीजन क्या है, उसका कारण क्या है। तो कारण यह है कि लोग जागरूक नहीं है, अवेयर नहीं है, और इसीलिए वो कचरा फैलाते रहते हैं। तो यही आंसर हमने लिखा है, पीपल आर नॉट अवेयर, लोग अवेयर नहीं है, टुवार्ड्स क्लीनलीनेस यानी सफाई की ओर, एट रोड यानी रोड पर, स्ट्रीट्स यानी गलियों में, देयरफॉर इसीलिए they litter here and there, और इसीलिए वो इधर उधर कचरा फैलाते रहते हैं। Now it is question number 3, तीसरा क्वेश्चन है, व्हाट कैन वी डू, हम क्या कर सकते हैं, टू कीप रखने के लिए, अवर स्ट्रीट्स क्लीन, हमारी गलियों को साफ। अपनी गलियों को, अपनी स्ट्रीट्स को क्लीन रखने के लिए व्हाट कैन वी डू, हम क्या कर सकते हैं। तो आपको लिखना है इस तरह से कि हम क्या कर सकते हैं। तो हम एक तो क्या है, लोगों को जागरूक कर सकते हैं कि कचरा मत फैलाओ, और इसके साथ साथ हम क्लीनलीनेस को मेंटेन भी कर सकते हैं, उसको बनाए रख सकते हैं। तो यही आंसर आपको लिखना है। We will have to create, we will, will का प्रयोग हुआ है, विल का प्रयोग होता है तो फ्यूचर टेंस में सेंटेंस होता है, भविष्य काल का अर्थ बनता है उसका। हैव टू का प्रयोग तब होता है जब कोई काम जरूरी रूप से करना हो और या करने की मजबूरी हो। तो जरूरी करना हो या करने की मजबूरी हो तो हैव टू का प्रयोग किया जाता है। We will have to create, हमें क्रिएट करना होगा।
हमें क्रिएट करना होगा, हमें बनाना होगा अवेयरनेस यानी जागरूकता। हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी होगी, हमें जागरूकता बनानी होगी टुवर्ड्स क्लीनलीनेस, सफाई की ओर। हमें सफाई की ओर जागरूकता बनानी होगी सो that, ताकि पीपल पुट गार्बेज, ताकि लोग कचरे को रखें एट द प्रॉपर प्लेस, सही स्थान पर, ताकि लोग कचरे को सही स्थान पर रखें। इसके लिए हमें लोगों को, हमें अवेयरनेस क्रिएट करनी होगी, जागरूकता पैदा करनी होगी। एट द सेम टाइम, और इसी समय, और यानी इसके साथ साथ, we will, we all will have to maintain, हम सभी को मेंटेन करनी होगी क्लीनलीनेस यानी सफाई, और इसके साथ साथ हम सबको सफाई मेंटेन भी करनी होगी। केवल जागरूकता फैलाने से काम नहीं चलेगा, तो हम लोगों को जागरूकता भी फैलानी पड़ेगी लोगों के बीच में, और इसके साथ साथ हम सभी को क्लीनलीनेस यानी सफाई को मेंटेन भी करना होगा ऑन our स्ट्रीट्स यानी हमारी गलियों में, एंड इन कॉलोनीज और कॉलोनीज में। तो ये भी हमें करना होगा, जागरूकता भी पैदा करनी होगी और क्लीनलीनेस को मेंटेन भी करना होगा। Now I have told you the answers of these three questions. इन तीन क्वेश्चंस के आंसर्स मैंने आपको बता दिए हैं। You have to do these questions in your notebook. ये तीन क्वेश्चन आपको अपनी नोटबुक में करने हैं। Now again there are some questions, दोबारा कुछ क्वेश्चंस आ गए हैं and topic is find out and tell. इस बार का टॉपिक लगाना है फाइंड आउट एंड टेल, पता करें और बताएं। Question number one, who cleans your streets. Who यानी कौन, क्लींस यानी साफ करता है, योर स्ट्रीट्स यानी तुम्हारी गलियां। तुम्हारी गलियों को, तुम्हारी स्ट्रीट्स को कौन क्लीन करता है, कौन साफ करता है। तो इसका आंसर आपको लिखना है। आ, देखिए हु के जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें अगर अपन उसका आंसर लिख करके बाकी का जो क्वेश्चन है वो राइट कर देते हैं तो पूरा कंप्लीट आंसर बन जाता है। तो यहां पर आपको हु की जगह लिखना है म्यूनिसिपैलिटी स्वीपर्स। म्यूनी म्यूनिसिपैलिटी स्वीपर्स, म्यूनिसिपैलिटी के यहाँ म्यूनिसिपैलिटी का किसको बोलते हैं, नगर पालिका को, और स्वीपर यानी होते हैं सफाई कर्मचारी। नगर पालिका के सफाई कर्मचारी म्यूनिसिपैलिटी स्वीपर्स। स्वीप यानी झाड़ू लगाना होता है, स्वीपर यानी झाड़ू लगाने वाले, नगर पालिका के झाड़ू लगाने वाले म्यूनिसिपैलिटी स्वीपर्स अब देखिए यहाँ पर डज का प्रयोग हुआ था क्योंकि यहाँ सिंगुलर सब्जेक्ट था। अब हमने स्वीपर्स लिख दिया है बहुवचन, तो बहुवचन के साथ डू आता है, इसलिए डज की जगह डू लिखना है और बाकी का पूरा पूरा ऐसा का ऐसा ही लिख सकते हैं। तो पूरा आंसर क्या हो जाएगा आपका, म्यूनिसिपैलिटी स्वीपर्स यानी नगर पालिका के सफाई कर्मचारी डू क्लीनिंग, क्लीनिंग यानी सफाई करते हैं, डू क्लीनिंग वर्क सफाई का काम करते हैं इन अवर लोकेलिटी, हमारी लोकेलिटी में। देन क्वेश्चन नंबर टू, उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू है what do they do. What यानी क्या, डू हेल्पिंग वर्ब है, दे यानी वे, डू यानी करना, लेकिन डू आ गया तो करते हैं, ता ती ते आ जाता है डू अगर हेल्पिंग वर्ब आती है तो। व्हाट डू दे डू, वे क्या करते हैं, विद द कलेक्टेड गार्बेज, इकट्ठे किए हुए गार्बेज यानी कचरे के साथ, विद यानी साथ में, वो कलेक्टेड गार्बेज के साथ क्या करते हैं, वो इकट्ठे किए हुए कचरे के साथ क्या करते हैं, वो जो सफाई कर्मचारी सफाई करते हैं वो इकट्ठे किए हुए कचरे के साथ क्या करते हैं। एक तो ये क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन इसी के साथ है where do they take it. Where यानी कहाँ, डू हेल्पिंग वर्ब है, दे यानी वे, टेक यानी ले जाना, लेकिन ले जाते हैं, ताती ते आ जाता है डू होते ही। वे कहाँ ले जाते हैं, where do they take it यानी इसे, वे इसे कहाँ ले जाते हैं। तो जो कचरा वो इकट्ठा करते हैं वो इसका क्या करते हैं और वो इसको कहाँ लेके जाते हैं। तो इसका आंसर आपको लिखना है इस तरह से, दे टेक, वे ले जाते हैं, द वेस्ट यानी कचरे को, waste collected, they take the waste collected, वे कलेक्टेड यानी इकट्ठे हुए कचरे को ले जाते हैं out of the city, city से बाहर। वे इकट्ठे हुए कचरे को ले जाते हैं आउट ऑफ द सिटी यानी कच-, इस सिटी से बाहर, एंड डिस्पोज और इसको निस्तारित करते हैं। डिस्पोज यानी दबाते हैं खड्डे में, डिस्पोज करना उसी को कहते हैं, और इसको डिस्पोज करते हैं, निस्तारित करते हैं, इट यानी इसे, ऑफ देयर ओनली केवल वहीं पर, यानी इधर उधर नहीं फेंकते हैं वो लोग कचरा, वो इसको सिटी के बाहर लेके जाते हैं कचरे को और फिर इसको डिस्पोज करते हैं यानी इसको निस्तारित करते हैं, कोई खड्डों में डालते हैं। तो ये आपको इसका आंसर लिखना है। Dear students, then, uh, it is question number three, इसका क्वेश्चन नंबर थ्री है व्हाट डिफिकल्टीज यानी क्या समस्याएं, do they face, do helping verb है, फेस यानी होता है सामना करना, वे सामना करते हैं, किन डिफिकल्टीज का वो सामना करते हैं, इन दिस वर्क इस काम में, इस काम में वो किन डिफिकल्टीज का सामना करते हैं। तो वो जो कचरे को इकट्ठा करते हैं, ले, लेके जाते हैं, तो वो किन किन समस्याओं का सामना करते हैं, तो वो आपको लिखना है ये। मैनी टाइम्स कई बार, There is shortage, कमी होती है, शॉर्टेज यानी कमी, देयर इज शॉर्टेज कमी होती है ऑफ इक्विपमेंट्स यानी, अ, उपकरणों की, एंड कन्वेंस और साधनों की। कई बार कचरा इकट्ठे करने के जो उपकरण होते हैं वो उनके पास नहीं होते हैं, या ले जाने के जो कन्वेंस यानी साधन होते हैं उनकी शॉर्टेज होती है। तो कई बार एक पूछा क्या गया है कि उनको क्या-क्या दिक्कत होती होगी, तो कई बार तो उनके पास में इक्विपमेंट्स यानी उपकरणों की और कन्वेंस यानी साधनों की शॉर्टेज होती है, शॉर्टेज यानी कमी होती है। और कई बार क्या होता है, समटाइम्स यानी कई बार दे हैव टू टेक, उनको ले जाना होता है द गार्बेज यानी कचरे को ऑन देयर हेड्स, उनके सिर पर। कई बार उनको गार्बेज को ऑन देयर हेड्स यानी उनके सिर पर ले जाना पड़ता है, विच इज वेरी इंजरियस, जो कि बहुत ही खतरनाक है, जो कि बहुत ही नुकसानदेह है फॉर हेल्थ यानी उनके स्वास्थ्य के लिए। तो उनको समस्याएँ क्या आती है, कई बार तो उनके पास कन्वेंस की शॉर्टेज होती है, कई बार उनके पास में इक्विपमेंट्स यानी औजारों की या जिन उपकरणों की जरूरत होती है उनको उनकी शॉर्टेज होती है, और कई बार उनको ऑन देयर हेड्स यानी उनके सिर पर गार्बेज को टेक यानी ले जाना पड़ता है। और ये सिर पर जब वो कचरा ले जाते हैं तो ये उनकी हेल्थ के लिए यानी उनकी स्वास्थ्य के लिए बहुत इंजरियस होता है, यानी बहुत नुकसान देने वाला होता है। Dear students, we have, uh, done 6 questions today. आज हमने 6 क्वेश्चंस किए हैं। 3 are of discuss and tell, 3 जो क्वेश्चन थे वो डिस्कस एंड टेल के थे, and 3 are from find, find out and tell, और 3 जो क्वेश्चन थे वो फाइंड आउट और एंड टेल के थे। You have to do these 6 questions, uh, in your notebooks. आपको अपनी नोटबुक्स में ये 6 क्वेश्चंस करने हैं, and you should do these questions in a good handwriting. आपको एक अच्छी हैंडराइटिंग में ये क्वेश्चंस करने चाहिए ताकि आप इनको रीड कर सकें, आपको ये समझ में आ सकें, क्योंकि आगे इनको लर्न भी करना है। आगे नहीं बल्कि मैं तो कहूँगा कि जिस दिन आपकी नोटबुक में आप रिटर्न वर्क करते हैं उसी दिन उनको लर्न करें, क्योंकि ये मटेरियल बहुत ही बढ़ता जाएगा। तो न तो आप रिटर्न वर्क को ड्यू रखें, न आप लर्निंग वर्क को ड्यू रखें, डे टू डे करते रहें। जिस दिन जो वर्क वीडियो में आता है उसी दिन उसको कॉपी में करें, उसी दिन उसको लर्न करें। You have to give the class test on the next Sunday, next Saturday. अगले सैटरडे पर आपको ये क्लास टेस्ट भी देना है। जितना भी वर्क अपना नोटबुक में हुआ है वो आपका सिलेबस होगा, उसमें से आपको लर्न करना है, उसमें से क्वेश्चंस आ सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। सो आपको डेली कुछ पार्ट उस नोटबुक का लर्न करना चाहिए।
Okay dear students, it is sufficient for today. आज का ये वर्क मुझे लगता है सफिशिएंट है, पर्याप्त है आज के लिए। We will meet now in the next video. अगले वीडियो में हम लोग मिलेंगे and read the next part of the lesson.